Thank you so much for the love and affection that you people showered on the part 1 of this video जहाँ पर मैंने आपको 6 strategies बताएं थी, 6 hacks बताएं थे कि आप कैसे effectively English में communicate कर सकते हैं By the way, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है आप प्लीज जाके उस वीडियो को देखे, आपको link description में मिलेगा Please go and watch that video so that then I can continue and share with you 7 more strategies wherein you would be able to speak effectively in English ठीक है, आगे चलता है पहली चीज जो कि हापे हमें देखने हैं, जो कि अगर आप sequence में देखेंगे तो हमारा 7th pointer बनता है, वो ये You need to find a speaking partner देखो क्या होता है ना, आप लोग बहुत जादा motivate हो गए आपके अंदर बहुत जादा energy आगे, आपको लगा आप तो करना ही है बहुत अप तो results लेकर आने ही आने, आप तो strategies आ गई है पर क्या होता है ना, कुछ समय के बाद आपकी जो energy है वो खतम हो जाती है motivation नीचे चला जाता है तो इस motivation को बनाई रखने के लिए आपके पास एक partner होना बहुत जादा जरूरी है जैसे ही आपके पास एक partner आ जाता है आपका confidence बढ़ने लग जाता है आप अगर के एक दिन भूल जाते हो practice करना आपका partner आपको याद दिलाता है अगर आपका partner भूल गया, आप अपने partner को याद दिलाते हो आप लोग cumulatively मिलके काम करते हो मिलके strategies create करते हो मिलके English में बात करते हो मिलके phone पे English में बात करते हो मिलके English में बात करते हैं तो आप यह सारी चीज़े करना start कर दते हैं इसके लिए एक partner होना बहुत ज़्यादा जिरूरी है उसकी वज़े से accountability बनती है और अपने आप ही आपकी जो speaking skills हैं, वो improve होने लग जाती है 8th strategy, 8th hack, वो यह, यह मैंने बच्पन में बहुत कर रहा था मेरे grandfather ने मुझसे यह बार-बार करवाया था और यही चीज मैं चाहता हूँ कि आप भी regularly करें जो भी आपकी native language है ना, हिंदी, English, उर्दू, तमिल, तेलगू, मराथी, मल्यालम, बेंगॉली, जो भी है वो उस language में आपको अपने sentences लिखने हैं और उन sentences को फिर English में convert करना है लिख के, उसके बाद बोल के, पहले लिखो फिर बोलो and similarly, sentences को English में लिखना है, और फिर उन sentences को Hindi language में convert करना है या अपनी native language में convert करना है, हिंदी मैंने इसले बोला, क्योंकि Hindi मेरी native language है आप किसी भी native language में बात कर सकते हैं, that's not a problem at all तो आपको क्या करना है, अपनी native language को Hindi से English में लिखना है, और English से Hindi में लिखना है ये process भी आपको रोजाना follow करना है आप जितनी बार इस process को follow करते चले जाएंगे उतना ही effectively आप communicate करेंगे और उतना ही अच्छे से आप English बोलने लग जाएंगे इससे क्या होगा, एक तो आपको sentences लिखने की practice हो जाएगी sentence construction भी अच्छा हो जाएगा grammar भी अच्छा हो जाएगा और English तो आप बोली रहो remember always English is not a subject English is a language, language को internalize करना यह चीज़ तो लिख लो tattoo कर वालो यहाँ पे, तब आपको याद रहेगा हाँ, English है एक language है मुझे इस language को एक subject की तरह नहीं treat करना है next strategy which is very very important for you to speak effectively in English is pauses देना बहुत जरूरी है सबसे बड़ी गलती हमारी country में पता है क्या है हमको अगर यह लगता है कि को एकदम फराटे दार अंग्रेजी बोल रहा है यार यह बहुत बढ़िया speaker है कैसा बढ़िया speaker अगर उसकी बाते ही लोगों को नहीं समझ में आरी है तो अगर आप English में बात कर रहे हैं तो जैसे आप Hindi में बात करते हैं वैसे ही आपको English में भी pauses लेने ही लेने पड़ेगे आपको English में भी बात करते करते gap देना पड़ेगा अगर दो sentences उसके बीच में फुल स्टॉप के टाइम पे बड़ा ग्याब दो, कॉमा के टाइम पे छोटा ग्याब दो, अगर आप कहीं पे लोगों को चाहते हैं कि एक पटिकलर पॉइंट के उपर वो सोचे हैं, तो एक लंबा पॉस दो, अगर आप लोगों से कोई interaction चाहते हैं, या चाहते हैं लोग को while you are talking in English and अगर आप pauses नहीं ले रहे हैं, अगर आप उससे क्या होगा न, आप एक nervous speaker के तौर पे भी नजर आएंगे और improvement नहीं हो पाएगा, so it is very important that you include more and more pauses and इसकी वज़े से अपनी growth और अपनी productivity आपको बढ़ाते चले जाना है, the next strategy which happens to be our 10th hack is, अगर आप एक नया word सीख रहे हैं, उसमें कोई बुर्गाई ही नहीं है, लेकिन सिर्फ एक नया शब्द मत सीखो, उस शब्द का meaning भी सीखो, और meaning के संक्सन उसका usage भी आपको सीखना पढ़ेगा, for example, अगर हम एक नया शब्द सीखते हैं, जिसका नाम है, जिसको बुला जाता है abundance, abundance का मतलब क्या हो people, I mentor people to have an abundance mindset in their life, तो जब आप उस word का meaning भी देखते हैं, और उसके साथ साथ आप उस word का usage भी सीखते हैं, तब आप उस word को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, otherwise अगर सिर्फ meaning सुचके, या meaning देखके रह जाओगे, तब improvement कभी नहीं होगा आपकी communication में, तो जबी भी एक नय word सीखो, which is good, although मैं ये भी बोलता हूँ कि vocabulary overrated है, थोड़े बहुत शब्द आने चीए, आपकी बात easily लोगों के पास तक पहुँच जानी चीए, that is enough, but if you are learning something new, if you are learning a new word, तो उस word का usage भी सीखना है, और उस word का meaning भी सीखना है, जब तक हम उसका usage और meaning नहीं सीखेंगे, तब तक हमारी growth और productivity बिल्कुल भी नहीं होने वाली है, again, time for you to give some trouble to your fingers, आपको अभी तक ये वीडियो कैसा लगा, आपने पहले वाले वीडियो में भी 6 hacks सीखें, इसमें भी 4 hacks सीखें, अगर आपको अभी तक ये वीडियो बहुत जादा पसंद आया है, please write the same in the comment section, I am waiting for you, go do it, I hope अभी तक आप लोगोंने comments लिख दिये होंगे, awesome, I can also read them, आगे चलते हैं, अब बात करते हैं हमारे 11th hack में, 11th hack है, एक mentoring program 100% join करो, let me just rephrase that, हमारा mentoring program 100% join करिया, हमारे mentoring program में at the time of recording this video, साड़े 5,000 लोग है, yes, 5,500 people are a part of our beautiful community of Communication Mastery, यहाँ पर हम आपको English में कैसे बात करना effectively वो तो सिखाते ही हैं, अच्छी communication skills के थ्रू कैसे revenue generate करते हैं, कैसे digital marketing में आगे बढ़ते हैं, कैसे आप अपने लिए leadership opportunities create करते हैं, कैसे time को manage करा जाता है, कैसे mindset के उपर काम करा जाता है, हर हफते live trainings होती है, हर हफते content आपको दिया English में बात करोगे, आपको हम daily topics भी देते हैं, आपको हम learning भी देते हैं, आपको mentoring भी देते हैं, तो जो जो चीज़े मैंने आपको बुली हैं, हमने आपको सारी चीज़े इस program के अंतरगत मुहया करवा दी है, available करवा दी है, at the cheapest price possible, आपको link दिया होगा, आगे हैं, जो action takers है of this mind-blowing mentoring opportunity, this was our hack number 11, now let me share with you hack number 12, आपको ना अपने mouth की exercises करनी है, और mouth की exercises कैसे करनी होती है, tongue twisters के माधियम से, आपको बहुत सारे tongue twisters regularly भोलने हैं, उससे क्या होगा, एक तो आपका English बात करने में, fluency भी बढ़ेगा, clarity भी बढ़ेगा, और आपकी जो tongues हैं, जो आपका जो tongue है जो आपके mouth की muscles हैं, वो भी बहुत अच्छे से relax होजाती हैं, तो इस तरीके के tongue twisters आपको बोलने हैं, for example एक tongue twister में आपको बताता हूँ, I scream, you scream, we all scream for ice cream, let me repeat, I scream, you scream, we all scream for ice cream, awesome, दूसरा बताता हूँ, she sells seashells by the seashore, she sells seashells by the seashore, she sells seashells by the seashore, आप सोच जैसे जैसे आप इसको practice करते चले जाएंगे, और बहुत सारे tongue twisters net से ढूंड के निकाल लो, और उन tongue twisters पर regularly practice करो, तो आपके जो mouth की muscles हैं, वो again, again you are internalizing the English language, क्योंकि आप अपने मूग को आदत दे रहे हैं, अंग्रेजी भाषा में बात करने के लिए, that is how you are going to become an absolutely perfect speaker, and hack number 13 ladies and gentlemen is, you will commit mistakes, आप गलतिया 100% करेंगे, लेकिन उन गलतियां का मतलब यह नहीं है, कि आप continue नहीं करेंगे, गलतियां हो रहे हैं, होने दो, problems आ रहे हैं, आरे दो, difficulties आ रहे हैं, आने दो, no problem, continue करो, persist करो, लोग मजाग बना रहे हैं, बनाने दो, मजाग कौन बनाता ह वो ही इंसान तो बनाता है ना, जो खुद नहीं बात कर पा रहा होगा, कोई भी अगर अच्छा है, educated, intelligent, learned, intellectual बनाता होगा, वो कभी भी आपका मजाग नहीं बनाएगा, और यार, लोगोंने तो वैसे भी मजाग बनाना है, तो कुछ करके ही मजाग बन वालो, problems will come, difficulties will come, ऐसा ही बनना है, उसी लेवल पर जाना है, उसी लेवल पर जाने के लिए सारे के सारे hacks follow करें, सारी strategies follow करें, your mentor is always there to support you, I have committed to empower lives and I will always continue doing that, please share this video with other people so that we can educate more people, enlighten more people and ensure कि जो हमारे देश में रहने वाले लोग हैं, वो जाधा effectively इंगलिश में बात करें, एक global language सीख हैं and their communication skills as well as English speaking skills become absolutely impeccable, thank you so much for watching this video, here's your mentor signing off, bye